पंद्रह नए किचन टिप्स जानकर कहेंगे कि पहले क्यों नहीं पता था। पहला, पानी वाले ताज़े नारियल को आसानी से फोड़ने के लिए पहले नारियल का सारा पानी ऊपर से छेद करके निकाल लें और फिर उसे गैस बर्नर पर रखकर दो से तीन मिनट तक सेकें। इससे नारियल का ऊपर वाला कड़क हिस्सा आसानी से चटक कर अलग हो जाएगा। दूसरा, गुड़ की चाशनी बनाते समय अगर कढ़ाई में थोड़ा सा घी या तेल लगा देंगे तो चाशनी कढ़ाई में चिपकेगी नहीं। तीसरा, आम का अचार बनाते समय इसमें थोड़ा सा गुड़ डालकर मिलाएं, इससे अचार ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। चौथा, अगर दही नहीं जमा है तो एक समतल थाली में हल्का गर्म पानी लें और फिर इसमें दही वाले बर्तन को रखें। फिर देखिए एक घंटे में दही जमकर तैयार हो जाएगी। लेकिन ध्यान रखें, बर्तन हिलना नहीं चाहिए, उसे एकदम स्थिर रखें। पांचवा, रसगुल्ला स्पंजी बनाने के लिए रसगुल्ले को चाशनी में पकाते समय जब रसगुल्ले चाशनी में फूलने लगे तो बीच-बीच में उसमें एक से दो बड़े चम्मच पानी डालें। इससे चाशनी गाढ़ी नहीं होगी और रसगुल्ला ज़्यादा स्पंजी बनेगा। छठा, आम के अचार को लंबे समय तक स्टोर करने के लिए उसे बीच-बीच में धूप दिखाते रहें और अचार को किसी सूखी जगह पर ही रखें। और जब आपको अचार खाने का मन हो तो सूखे साफ चम्मच से थोड़ा सा निकाल कर अलग कर लें। बार-बार अचार में हाथ ना लगाएं, तभी अचार आपका लंबे समय तक चलेगा। सातवां, यदि दूध की मलाई में एक चम्मच चीनी डालकर फेंटा जाए तो मक्खन ज़्यादा मात्रा में निकलता है। आठवां, गुलाब जामुन को एकदम सॉफ्ट और अंदर से रसीला जालीदार बनाने के लिए खोया या मावा में थोड़ा सा पनीर या छेना डालकर मिलाएं। गुलाब जामुन एकदम रसीले, मुलायम और स्वादिष्ट बनेंगे। नौवां, हरी मिर्च को डंडी तोड़कर फ्रिज में रखने से हरी मिर्च अधिक समय तक ताज़ा बनी रहती हैं। दसवां, दही बड़े बनाने के लिए पिसी हुई उड़द की दाल में थोड़ी सी सूजी डालकर अच्छे से फेंटें, इससे बड़े ज़्यादा नरम बनेंगे। ग्यारहवां, प्याज फ्राई करते समय एक चुटकी शक्कर डालें, इससे प्याज जल्दी व कुरकुरा सीकेगा।
बारहवां, केले का गुच्छा लटका कर रखने से केला पाँच से छः दिनों तक खराब नहीं होगा। तेरहवां, दूध से ज़्यादा मलाई निकालने के लिए पहले दूध को अच्छे से उबालने के बाद ठंडा होने के लिए रख दें और फिर इसके बाद उसे फ्रिज में रखें। इससे दूध में मलाई अधिक मात्रा में मोटी जमेगी। चौदहवां, अगर फ्रिज में से बदबू आ रही है तो एक कटोरी में लकड़ी का कोयला भरकर फ्रिज में रखें। इससे फ्रिज में से बदबू गायब हो जाएगी। पंद्रहवां, दूध फाड़ने के बाद दूध का पानी फेंके नहीं, क्योंकि उसका इस्तेमाल आप दोबारा से दूध फाड़ने में कर सकते हैं या फिर आटा गूंदने में भी कर सकते हैं। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना। आपका दिन शुभ व मंगलमय हो।